Hello everyone, welcome back to StudyIQ Judiciary and welcome back to Law पर चर्चा with Vasudev Monga. StudyIQ Judiciary पर आपको हर रोज सुबह लॉ पर चर्चा में मेरे साथ legal current affairs करने का मौका मिलता है, जहां पे हम लोग डेली के लीगल आर्टिकल्स कवर करते हैं, लीगल जजमेंट्स कवर करते हैं एंड डेली की Legal news को भी कवर करते हैं। एंड टुडे आज हम यहाँ पे एपिसोड नंबर 61 में भी उसी तरह का अपना ब्रेकफास्ट लेके आए, जहां पे हम एटलीस्ट यहाँ पे दो से तीन जजमेंट्स करेंगे, एक लीगल आर्टिकल करेंगे and then we will see some legal news of the day and at the end of the class हम लोगों को देखने को मिलेगा एक legal fact of the day, right. So first of all तो good morning everyone, good morning everyone. Akanksha, Sujoy, Vakil, Amrapali, Shivani, Yash Pandey, Sara, Sushma and all of you. देख रहा हूं मैं कुछ दिनों से जो जो भी बच्चे सुबह सुबह यहाँ पे आ जाते हैं, इनकी खुद की पहले तो यारी दोस्ती बन चुकी है, है ना। सब लोग एक दूसरे को आगे बोल रहे होते हैं good morning ma'am, good morning sir, है ना। अच्छी बात है, वेरी गुड। इसी तरह का कनेक्शन बना के रखने, हमारी क्लास आगे भी चलती रहेगी और भी स्टूडेंट्स ऐड होगी। सब लोगों को अपनी कम्युनिटी में ऐड करके रखना है और इस तरह का माहौल रखना है that unity and diversity चलती रहे, right. So very good all of you. Now today जो आपका एपिसोड नंबर 61 पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ना, basically we are going to discuss the obscenity laws, obscene laws. उसके बाद हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक murder trial and then the domestic violence का एक केस जो कि काफी इंपॉर्टेंट लीगल पॉइंट हमें देखने को मिलेगा। सी, आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे साथ इंस्टाग्राम पे या टेलीग्राम पे कनेक्ट नहीं किया, then you can all connect with me on Telegram and Instagram. Telegram पे आपको सारे के सारे Sessions की हैंड रिटन नोट्स मिल जाते हैं और साथ ही आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दी जाती है। और अगर आपको कोई भी क्वेरी होती है then also you can ask me on the Telegram. Telegram को आपको सिर्फ और सिर्फ यहीं से स्कैन करना है, नहीं तो आप इस डायरेक्टली लिंक को मिनिस्ट्री ऑफ लीगल अफेयर्स को डायरेक्टली यहां पे सर्च करके भी मेरे साथ लिंक अप कर सकते हो। See, the ages of American law, the ages of American law एक बुक है जहां पे लिखा गया था law reflects but in no sense determines the moral worth of the society. बस यहीं तक इसको रीड करो। Law reflects but in no sense determines the moral worth of the society. इसका मतलब क्या है कि हमारी सोसाइटी में जो लॉ हमें देखने को मिलता है, वो लॉ ना यहां पे सोसाइटी को देखकर बनता है। सोसाइटी पहले आती है, सोसाइटी की मॉरल टर्पिट्यूड, सोसाइटी में मॉरल वैल्यूज क्या है, उसी के अकॉर्डिंग हमारा लॉ बनता है। ऐसा नहीं होता कि पहले लॉ बनता है एंड then law के साथ साथ हम अपनी सोसाइटी को चेंज करें। बेसिकली देखिए हमारा लॉ बनता कैसे है, how do we make the law. हमारा लॉ बनता है इंडियन पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट में लॉ बनता है ना। एंड पार्लियामेंट क्या है? Parliament is something which represents our Indian society. जो हमारी सोसाइटी को रिप्रेजेंट करते हैं वही पार्लियामेंट में लोग बैठे हैं। अगर हम आज किसी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को इलेक्ट कर रहे हैं तो हम हमारी सोसाइटी उसको रिप्रेजेंट करने का मौका मिलने की हम सबको आप यहां पे पार्लियामेंट में जाके रिप्रेजेंट करो। यानी कि सोसाइटी की जो मॉरल वैल्यूज हैं, सोसाइटी के अगर कोई मॉरल वैल्यूज हैं, अगर कोई पॉपुलर व्यू है, उनको आगे रिप्रेजेंट करेगा एक इलेक्टेड मेंबर पार्लियामेंट में और वही पार्लियामेंट हमें लॉ देगा। पॉइंट समझने की कोशिश कीजिए कि बेसिकली ये जो हमारा साइकिल होता है ना, ये सोसाइटी से हमारा लॉ बनता है और ऐसा नहीं होता कि पहले लॉ आ जाए एंड then हम अपनी सोसाइटी को चेंज करते रहें। Is it clear? Is it clear कि पहले हमारी सोसाइटी, सोसाइटी के अकॉर्डिंग हमारा लॉ बनाया जाता है। ऐसा नहीं होता कि भाई पहले एक लॉ बना दो और उसके बाद सोसाइटी को उसके अकॉर्डिंग चेंज करो। No, everything happens at its own time. Society एक टाइम के बाद अपने आप चेंज होने लग जाती है। और आज हम इसी के रिगार्डिंग बात करने आए हैं कि हमारी इंडियन सोसाइटी ऑब्सीनिटी लॉस के रिगार्डिंग कितनी यहां पे मैच्योर हो चुकी है। ऑब्सीन एक्ट्स यानी कि अगर हम बात करें कोई भी लस्टफुल कंटेंट, अगर हम बात करते हैं पोर्नोग्राफी मूवीज की भी या फिर कोई ऐसी मूवीज की जिनके ऊपर बैन लग जाता है दैट ये मूवीज पब्लिक में नहीं जानी चाहिए, सेंसर बोर्ड से पहले पास हो जानी चाहिए, उसके रिगार्डिंग आज हम बात करने वाले हैं। See, law reflects but in no sense determines the moral worth of a society. The better the society, जितनी सोसाइटी बेटर होगी उतनी ही लॉस कम होंगे। और अगर हेवन है तो हेवन में तो we can see the lion shall lie down with the lamb. वहां पे तो लॉयन भी लैम्प के साथ वहां पे एक ही टाइम पे होते हैं because कोई भी लॉ नहीं होता। It means the better the society the less the law. आज जो यहाँ पे आर्टिकल हम लोग पढ़ने वाले हैं, ये आर्टिकल लिखा है एक रिटायर्ड मिलिट्री ऑफिसर ने। <clears throat> एक रिटायर्ड मिलिट्री ऑफिसर ने आर्टिकल लिखा है। ये आर्टिकल लिखा गया है on the basis of this judgment. Nagpur bench बॉम्बे हाई कोर्ट के नागपुर बेंच में एक जजमेंट आई जहां पे उन्होंने बोला that wearing short skirts, अगर कोई लड़की short skirts पहन रही है या फिर if she is dancing provocatively, कोई इस तरह का डांस किया जा रहा है यहां पे लोग प्रोवोक होंगे and making gestures can not be considered as can not be considered obscene acts as per section number 294 of the Indian Penal Code. पहले तो मैं आपको सबको बता दूं कि इंडिया में अगर हम आईपीसी की बात करें तो ऑब्सीन लॉस कौन कौन से हैं। ऑब्सीनिटी लॉस हमें देखने को मिलते हैं section number 292, 293 and 294 of the IPC. Now इसी साल मार्च में बॉम्बे हाई कोर्ट के पास एक केस गया जहां पे कुछ लड़के एक बार में लड़कियों को देख रहे थे एंड उन लड़कियों ने short skirts पहनी हुई थी and they were dancing provocatively और उनके ऊपर एफआईआर फाइल कर दी गई। आप देख के चलिए एफआईआर यहां पे किसके ऊपर फाइल की गई, लड़कों के ऊपर एफआईआर फाइल की गई दैट ये लड़के इकट्ठे हो गए इन लड़कियों को देख रहे हैं जहां पे इस तरह का माहौल है। एंड फाइनली यहां पे बॉम्बे हाई कोर्ट ने एक प्रोग्रेसिव यहां पे व्यू पॉइंट लेके ना इन एफआईआरस को क्वैश कर दिया। FIRs have been quashed and reason being reason being the progressive view of the society. Finally अब यहां पे इस आर्टिकल में ये लिखा हुआ है कि हमारे high courts and supreme court एक प्रोग्रेसिव व्यू लेने लग गए कि हमारी सोसाइटी में ये सब कुछ कॉमन है और अगर इस तरह की एक्टिविटीज के लिए अगर आप लोग किसी के ऊपर एफआईआर करोगे और उसको अरेस्ट कर लोगे then it is against the law और यहां पे कोई भी ये एक्ट यहां पे 294 में फॉल नहीं कर रही है। नाउ सी बेसिकली इस यहां पे केस में क्या किया गया, बॉम्बे हाई कोर्ट ने यहां पे ये बोला कि सी जब हम लोग मूवीज देखते हैं ना, आप लोग आजकल की मूवीज छोड़ो जो हम लोग 2020 के टाइम पे देख रहे हैं, 2023 के टाइम पे देख रहे हैं, अगर हम आज से 20 साल पहले की मूवीज भी देखें तो हमें उनमें ऑब्सीन एक्ट्स देखने को मिलती थी। There is no doubt in that कि पहले के सॉन्ग्स में भी ऐसी एक्ट्स होती थी जो कि सेंसर बोर्ड से पास होके ही पब्लिक व्यू में आती थी। तो क्या अगर एक इंसान घर पे बैठ के अगर मूवी देख रहे हैं या फिर अगर सिनेमा हॉल में जाके कोई मूवी देख रहा है जहां पे इस तरह की एक्टिविटी दिखाई जा रही है, कोई ऑब्सीन एक्टिविटी दिखाई जा रही है एज पर द सोसाइटी, क्या यहां पे उन सब के ऊपर भी यहां पे 294 लगेगा? The answer is no. आज तक तो ऐसा नहीं देखा ना कि अगर एक इंसान मूवी जाके देख रहा है सिनेमा हॉल में तो उसके ऊपर 294 अप्लाई कर दिया जाए। The answer is no. तो ये यहां पे अगर चार लड़के बैठ के एक बार में देख रहे हैं तो उनके ऊपर 294 में यहां पे पनिशेबल ऑफेंस क्यों किया जाएगा? और दूसरी तरफ the wearing of the short skirts, अगर लड़कियां short skirts पहन रही हैं एंड अगर वो प्रोवोकेटिवली डांस भी कर रही हैं, then how can we say that this is an obscene act under section 294 of the Indian Penal Code, right? See, और अगर हम इंडियन सोसाइटी की बात करें, इस पर्टिकुलर आर्टिकल में ना, आज का आर्टिकल मैं आपके लिए लेकर इसलिए आया हूं, पहली बात तो ये आर्टिकल लिखा हुआ एक बहुत ही प्रोग्रेसिव व्यू पॉइंट से एक मिलिट्री ऑफिसर ने, और यहां पे ना A to Z obscenity laws के रिगार्डिंग बात की गई है कि हिस्ट्री में ये लॉ कैसे थे, आज के टाइम पे क्या व्यू पॉइंट चल रहा है और आज से 20-30 साल पहले क्या लोगों का व्यू पॉइंट चला जब हमारी सोसाइटी प्रोग्रेस हो रही थी। इंडिया जैसा, इंडिया जैसी कंट्री जहां पे व्यास समाज ने यहां पे लिखा था Kama Sutra, the world's oldest sex monologue, Kama Sutra जो कि इंडिया में लिखा गया था, क्या इंडिया जैसी कंट्री में इस तरह की एक्टिविटीज को ऑब्सीन माना जाना चाहिए? थ्योरेटिकली तो बिल्कुल भी नहीं मानना चाहिए, जहां पे कामा सूत्रा लिखा हो बिल्कुल भी नहीं मानना चाहिए। बट अगर हम लोग प्रैक्टिकली बात करें तो हिस्ट्री के बाद हमारे देश में आते हैं ब्रिटिशर्स। ब्रिटिशर्स जब आते हैं तो इन लोगों ने हमारे देश में एडम एंड ईव के यहां पे लॉ के अकॉर्डिंग, एडम एंड ईव की स्टोरी के अकॉर्डिंग एक ईव टीजिंग स्टोरी, वहां पे आपको इंडियन पीनल कोड में कुछ सेक्शंस ऐड कर दिए गए 293, 292 एंड 294 of the Indian Penal Code, जिसमें ऑब्सीन लॉस को यहां पे क्रिमिनल ऑफेंस माना गया। नाउ सेक्शन नंबर 292 हमें क्या बोलता है? सेक्शन नंबर 292 बात करता है किसी भी ऐसे ऑब्सीन कंटेंट की, किसकी बात करता है? कंटेंट की, जो कंटेंट यहां पे लेस्विशियस हो, वॉयरिस्टिक हो, सेलिशियस हो या फिर लस्टफुल हो। एक ऐसा कंटेंट जिसको देख के एक लस्टफुल वाली फीलिंग्स आए एंड अल्टीमेटली बोला यह जा रहा है अगर इस फीलिंग के साथ कोई भी इंसान सेक्सुअली करप्ट हो रहा है, सेक्सुअली करप्ट हो रहा है, उसको कंटेंट को रीड करके या फिर देख के या फिर सुन के, तो उस केस में उस कंटेंट को पब्लिश करने वाले को यहां पे पनिश किया जाएगा। उस कंटेंट को जो भी यहां पे दे रहा है उसको पनिश किया जाएगा under section 292 of the Indian Penal Code. And section 293 क्या बोल रहा है? अगर यही कंटेंट पब्लिश भी कर दिया जाए और जो इंसान इस कंटेंट को आगे डिस्ट्रीब्यूट करेगा या एग्जिबिट करेगा या सर्कुलेट करेगा, वो सब लोग भी यहां पे इस ऑफेंस के लिए लायबल माने जाएंगे। एंड सेक्शन नंबर 294 बोलता है इसी तरह की एक्ट्स या फिर सॉन्ग्स अगर यहां पे पब्लिक में अनॉयंस पैदा अनॉयंस पैदा कर रही है, अगर कोई पब्लिक एक्टिविटी में, जैसे हमारा केस हो गया, जैसे जिसमें कि हमने देखा कि चार लड़के अगर कोई बार में जाके लड़कियों का डांस देख रहे हैं और अगर वो लड़कियां शॉर्ट स्कर्ट्स में डांस कर रही हैं, प्रोवोकेटिवली डांस कर रही हैं, तो वो उसमें यहां पे ऑब्सीन एक्ट्स एंड सॉन्ग्स में ऐड कर दिया जाएगा, जो कि पब्लिक में एक अनॉयंस यहां पे पैदा कर रही हैं। शुड इट बी सो? क्या ऐसा होना चाहिए? क्या ये 294 में फॉल करना चाहिए द प्रेजेंट सोसाइटी के अकॉर्डिंग? क्या आज भी हम लोग 1860 में जब यहां पे ये लॉ बनाए गए थे, ये लॉ हमें किसने दिए थे? ब्रिटिशर्स ने। क्या आज इंडियन सोसाइटी इसी स्टेज पे खड़ी है? या फिर अगर हम वहीं पे आके बात करें किसी जो हमने देखा कि सोसाइटी के साथ साथ हमारा लॉ भी बदल जाता है, या फिर आज हमारी सोसाइटी बदल चुकी है, आज हमारी सोसाइटी एक लिबरल व्यू पॉइंट लगती है कि अब हमें ये लॉ नहीं चाहिए। क्योंकि आज भी आप लोग हर साल ऐसे इश्यूज देखते होगे कि कोई ना कोई मूवी रिलीज होती है या फिर कोई ना कोई ओटीटी प्लेटफॉर्म पे, हॉटस्टार, नेटफ्लिक्स पे आप लोग मूवीज देखते हो, तो हर साल एक दो मूवीज चर्चा में रहती रहती हैं कि इस तरह का कंटेंट दिया गया है लोगों को, यहाँ पे छोटे छोटे बच्चों को इस तरह का कंटेंट देखने को मिल रहा है, तो ये सब गलत है। हम लोग काफी टाइम से ये देख रहे हैं दैट इंडिया में ना IT act, information technology act and यहां पे जितनी भी इस तरह की जो मूवीज आ रही हैं जिसको कि ऑब्सीन बोला जाता है, इनमें लगातार हमें एक आर्ग्यूमेंट देखने को मिलता ही रहता है कि इन मूवीज के ऊपर बैन लग जाना चाहिए, इन मूवीज के ऊपर आईटी एक्ट के अकॉर्डिंग एक रूल्स एंड रेगुलेशंस आ जाने चाहिए कि इनको यहां पे रेगुलेट किया जाए कि किस तरह का कंटेंट आप लोग पब्लिक में दे सकते हो, आप लोग पब्लिक में दे सकते हो। नाउ सी, ये तो हमने देख ली सेक्शन 292, 293 एंड 294। अगर हम बात करें कि 1860 में जब हमें ये लॉस मिले थे, क्या उसके बाद गवर्नमेंट ने ऑब्सीनिटीज को यहां पे और स्ट्रिक्टली फॉर्मुलेट करने की कोशिश की? द आंसर इज यस। हमें लगातार ऐसे कानून देखने को मिलते रहे जहां पे हम लोगों ने देखा कि थोड़ी बहुत भी अगर कुछ ऑब्सीन एक्टिविटी है तो उसके अगेंस्ट यहां पे एक ऑफेंस बना दिया गया। Young persons harmful publications act 1956, आजाद होने के कुछ ही सालों के बाद 1956 में हमें एक लॉ देखने को मिलता है which seeks to punish a person who advertises or makes known by any means whatever that harmful publication can be provoked from or through any person. यानी कि ये 299, 2, 292, 293 एंड 294 जो भी यहां पे कंटेंट की बात की जा रही है, अगर उस कंटेंट को अगर एक यंग इंसान पब्लिक करने की बात कर रहे हैं तो उसके लिए एक अलग से एक्ट बना दिया गया that that person will be punished under this particular law. और उसके बाद भी अगर हम बात करें the indecent representation of the women prohibition act 1986, जो भी एक लॉ आया जहां पे हमें देखने को मिला it was enacted to punish the coarse representation of the women.
अगर एक लड़की को एक एडवर्टाइजमेंट में लिया जाता है कि आपको एक एडवर्टाइजमेंट करनी है और अगर वो अपनी इच्छा के साथ वो एडवर्टाइजमेंट कर रही है, बट उस एडवर्टाइजमेंट में ना कुछ भी यहां पे ऑब्सीन है which is ultimately going to deprive और corrupt the injure the public virtue और मोरल्स। पहली बात तो ये जो वर्ड्स है ना, इन्हीं के ऊपर हमने ध्यान देना है कि हर लॉ में हमें बताया क्या जा रहा है कि इन एक्ट्स के साथ लोगों के माइंड को इंजरी हो रही है, इन एक्ट्स के साथ लोगों के माइंड को डिप्राइव किया जा रहा है, लोगों के माइंड को करप्ट किया जा रहा है। क्या अगर एक लड़की अपनी इच्छा के साथ कोई भी एडवर्टाइजमेंट करती है, क्या वो उसका फंडामेंटल राइट नहीं है? क्या वो उसका फंडामेंटल राइट नहीं है? It is her fundamental right. आप उसकी बॉडी के ऊपर उसको कैसे रोक सकते हो that these are the kind of dresses which you can not wear और और which you can not advertise in the public. But ये लॉ भी हमारा है कि अगर कोई एडवर्टाइजिंग एजेंसी इस तरह की रिप्रेजेंटेशन एक लड़की की करवाती है, एक वुमेन की करवाती है, तो इस एडवर्टाइजिंग एजेंसी को ही पनिश यहां पे कर दिया जाता है indecent representation of women prohibition act 1986 में। बट आज अगर हम प्रेजेंट सोसाइटी की बात करें, आज अगर हम लोग प्रेजेंट सोसाइटी की बात करें, पहले तो देखो इस मिलिट्री ऑफिसर ने यहां पे यह बोला कि ये जो यहां पे वर्ड्स यूज किए जाते हैं ना, deprive, corrupt and injure the public virtue और मॉरल्स, कि एक्चुअली ये वर्ड्स ही यहां पे क्लियरली डिफाइन नहीं है। How can you make it subjective? हमारा इंडिया जिसको कि हम लोग बोलते हैं यूनिटी एंड डाइवर्सिटी, राइट, जहां पे अलग अलग तरह के लोग रहते हैं, every person has a different subjective mindset. किसी का क्या व्यू पॉइंट है, किसी का क्या व्यू पॉइंट है। कोई यहां पे एक मॉडर्न मॉडर्न सोसाइटी की सोच रखता है, कोई यहां पे आज भी ट्रेडिशनल सोसाइटी की सोच रखता है। और अगर कोई यहां पे ट्रेडिशनल सोसाइटी की सोच भी रखता है, then I have seen myself some people जो ट्रेडिशनल सोसाइटी के लोग होके भी मॉडर्न सोसाइटी के यहाँ पे साथ रहते हैं। कि अल्टीमेटली ये जो यहाँ पे वर्ड्स है ना, ये क्लियरली डिफाइंड ही नहीं है, जिनके ऊपर आप चार्जशीट फाइल करके लोगों को पनिश कर देते हो। And see section number 67 A and 67 B of the information technology act, IT act में भी हमें यही देखने को मिलता है, आईटी एक्ट में भी कि अगर कोई कंटेंट सोशल मीडिया पे आ रहा है तो उसको यहां पे पनिश कर दिया जाएगा, या फिर अगर कोई कंटेंट सोशल मीडिया पे उठा के यहां पे पब्लिक नहीं कर रहा बट अपनी सिर्फ और सिर्फ पोजेशन में रख रहा है, यानी कि अगर कोई पोर्नोग्राफिक मटेरियल किसी के फोन में भी है ना, स्टोर किया हुआ है, आपने डाउनलोड किया हुआ है, तो as per section number 67 B of the IT act यहां पे आप एक पनिशेबल ऑफेंस कमिट कर रहे हो। Can you even imagine that? जहां पे हमारी गवर्नमेंट, हमारा लॉ इन सब एक्टिविटीज को रेगुलेट नहीं कर पा रहा, आज भी हमें ये सारा का सारा डाटा इंटरनेट पे अवेल मिलता है, बट then also अगर आप लोग स्टोर कर लेते हो तो पनिश आपको किया जाएगा। बट आज की सोसाइटी की अगर हम बात करें, जो इस आर्टिकल में लिखा हुआ है, with the advent of the OTT platforms, and OTT platforms का मतलब, ओटीटी प्लेटफॉर्म्स का मतलब हॉटस्टार, नेटफ्लिक्स, ये जो सारी की सारी आपकी एप्लीकेशंस हैं, नेटफ्लिक्स या फिर प्राइम, जितने भी यहाँ पे जिस जहां पे मूवीज आपको देखने को मिलती हैं, उनके साथ साथ ना यहाँ पे एक रेवोल्यूशन देखने को मिला है। कहां पे? अब ये रेवोल्यूशन के ऊपर ये आर्टिकल है कि ये रेवोल्यूशन हमें सोसाइटी में देखने को मिला है या फिर ये यहां पे टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन के साथ हमें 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 साथ साथ सोसाइटल रेवोल्यूशन भी देखने को मिला है। इस आर्टिकल में इन मिलिट्री ऑफिसर्स ने ये लिखा हुआ है कि at this point of time, आज के जमाने में जो कल की एक मां, कल जो भी यहां पे एक मदर इस तरह की एक्टिविटी को अलाउ नहीं करती थी, बट टुडे शी एक्चुअली अगर वो अपनी बेटी को देखती है तो वो यहां पे कुछ भी नहीं बोलती। The reason being social revolution, the reason being the social revolution and the social acceptance, and the social acceptance. तो यहां पे एक क्वेश्चन खड़ा किया गया है that is obscenity getting democratized, is it social media revolution evolution और it is a technological revolution? Basically ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, क्या ऑब्सीनिटी लॉज, क्या इंडिया में जितने भी ऑब्सीनिटी लॉज हैं, क्या अब ये मैच्योर हो चुके हैं? क्या हमारी इंडियन सोसाइटी भी इन लॉज को लेके मैच्योर हो चुकी है कि अब हमें सेक्शन नंबर 292, 293 एंड 294 हमें नहीं चाहिए? क्या हमारी इंडियन सोसाइटी ऑब्सीनिटी लॉ को लेके डेमोक्रेटाइज हो चुकी है? क्या हम आज के दिन यहां पे इस रेवोल्यूशन को क्या समझ रहे हैं? क्या ये विद टाइम सोशल रेवोल्यूशन है या फिर it is just because of the internet कि अगर आज इंटरनेट बंद कर दिया जाए तो सोसाइटी फिर वहीं पे चली जाएगी? ये सोशल रेवोल्यूशन आया है या फिर ये एक टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन है जिसके साथ साथ हमें सोसाइटी में चेंज देखने को मिल रहा है? तो इस पर्टिकुलर आर्टिकल में यहां पे मिलिट्री ऑफिसर जी खुद यहां पे ये बोल रहे हैं that see according to him probably it is a technological revolution.
Aided by the electronic media that is hastening the change in social perceptions of, of, of obscenity. In other words, the dynamics of the social change is liberalizing views on the obscenity. कि अब हमारी सोसाइटी का यहाँ पे जो व्यू पॉइंट हो रहा है ना, वो एक लिबरल व्यू पॉइंट हो रहा है, जहां पे हम लोग फंडामेंटल राइट्स को ज्यादा यहां पे महत्व दे रहे हैं। आर्टिकल 19 को right to freedom of the speech and expression, उनको यहां पे ज्यादा इंपॉर्टेंस मिल रही है एंड सोसाइटी यहां पे लगातार सोशली एंड मॉरली ग्रो हो रही है एंड ऑब्सीनिटी लॉज भी यहां पे अब अडल्ट फॉर्म में आ चुके हैं। Am I clear all of you? अब ये आर्टिकल में ना आप सबको यहां पे क्या कुछ देखने को मिला। अब इस आर्टिकल में आपने कुछ लॉ पॉइंट्स तो देख ले कि ऑब्सीनिटी लॉज के रिगार्डिंग हमारे देश में कौन से कौन से लॉज हैं, बट आपको एग्जाम में ना लॉ पॉइंट में यहां पे जजमेंट तो कोई इसके रिगार्डिंग पूछी जा ही सकती है, इसके रिगार्डिंग आपको एक ऐसे 101% पेपर में आ सकता है। ऐसे भी आपको किस तरह से आएगा कि ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को क्या गवर्न करना चाहिए, क्या इंडियन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट के अकॉर्डिंग ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के ऊपर कोई बैन लगना चाहिए, बिकॉज वहां पे हमें जो कंटेंट मिलता है वो हर तरह का कंटेंट मिलता है। इवन दो इंडिया में सेम सेक्स मैरिज को रिकॉग्नाइज नहीं किया गया, बट हमें ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर ऐसी मूवीज देखने को मिलती है जहां पे इस तरह की एलजीबीटीक्यू कम्युनिटीज में हमें शादियां देखने को मिलती हैं एंड ऑल्सो सेक्सुअल एक्टिविटी भी हमें देखने को मिलती है। क्या अल्टीमेटली ये ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हमारे माइंड को करप्ट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, क्या इनको गवर्न करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? And reason of governing obscene laws and the reason of the governing obscene laws. इस तरह का आर्टिकल, इस तरह का एसे आपसे पूछा जा सकता है। Am I clear all of you? Am I clear all of you? ये आर्टिकल आप लोगों को समझ आया और इंटरेस्टिंग लगा। एक आर्टिकल काफी एक नया, एक अलग तरह का आर्टिकल था। और आप में से कुछ कुछ लोग बोल रहे हैं कि सर यहाँ पे सोसाइटी में अफेक्ट हो रहा है। It is your personal view point. मैं खुद भी बोलूंगा कि काफी जगह पे ऐसा पॉसिबल नहीं है बिकॉज इंडिया एक बहुत बड़ी कंट्री है। We are all not growing up in a same atmosphere. हम अगर हमारी जो बॉर्न एंड यहाँ पे बॉर्न एंड ब्रॉटअप है सबकी अलग अलग है, सबका व्यू पॉइंट अलग है और सबका व्यू पॉइंट अलग होना भी चाहिए। बट अल्टीमेटली जो हमारा सोसाइटी के मॉरल वैल्यूज हैं उसके according at this point of time क्या ये लॉ सही है या नहीं है, वो हमें एक अलग से लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझना होगा। Am I clear all of you? Moving on, moving on to the judgment of the day. It is a very very important judgment, Anil Kumar versus State of Kerala, 2023 Supreme Court judgment. And this judgment relates with the murder trial. Murder trial.
Murder, Indian penal code में, इंडियन पीनल कोड में मर्डर कहां पे डिफाइंड है? व्हेनेवर, जब भी हम बात करते हैं ना कॉजिंग ऑफ डेथ की, कॉजिंग ऑफ डेथ कि अगर एक बंदे ने दूसरे बंदे को मार दिया यानी कि होमिसाइड कर दिया, यानी कि होमिसाइड अगर कर दिया, देन ईदर तो सेक्शन नंबर 299 में ये ऑफेंस होगा आपका कल्पेबल होमिसाइड, ये ऑफेंस होगा आपका कल्पेबल होमिसाइड, या फिर आपने ऑफेंस किया है सेक्शन नंबर 300 में मर्डर का, 300 में मर्डर का। नाउ अगर हमें मर्डर के ऑफेंस को प्रूफ करना है, if we want to prove the offence of the murder, तो मैं आपको बता दूं that every murder is a culpable homicide. जब तक कल्पेबल होमिसाइड ही नहीं होगा मर्डर कभी नहीं हो सकता। It means every murder is a culpable homicide, but every culpable homicide is not a murder. Culpable homicide जब प्रूफ हो जाता है, उसके साथ साथ अगर हम सेक्शन नंबर 300 की कोई भी कंडीशन को प्रूव कर दें, then that offence become the murder, then that offence become the murder. इसका मतलब क्या है कि culpable homicide is a genus, ये एक जीनस है, and murder is a species, murder is a species. आज से कुछ दिन पहले हम लोगों ने एक जजमेंट देखी थी जहां पे हमने देखा था सेलिब्रेटरी गन शॉट केस, कि मिर्जापुर, मिर्जापुर जैसी सीरीज में मुन्ना भाई किसी की शादी में गए और वहां जाके फायरिंग कर दी, वहां जाके फायरिंग कर दी और किसी ना किसी के गोली लगी, दूल्हे को ही मार दिया। उस केस में हमने क्या यहाँ पे सेक्शन 299 एंड 300 का पूरा लॉ प्रिंसिपल समझा था। रिमेंबर 299 एंड 300 का हमने पूरा एक लॉ प्रिंसिपल समझा था उस केस में, सेलिब्रिटी गन शॉट केस में, जहां पे हमने क्या देखा था, in which we have seen कि भाई अगर हमें मर्डर प्रूफ करना है तो हमें पहले कल्पेबल होमिसाइड प्रूफ करना पड़ेगा, कल्पेबल होमिसाइड प्रूफ करना पड़ेगा, because ultimately murder is just a species of the culpable homicide. Now see, दूसरी बात, अगर मर्डर प्रूफ हो भी जाता है, अगर मर्डर प्रूफ हो भी जाता है ना, तो हमें मर्डर के केस में कुछ एक्सेप्शंस देखने को मिलती हैं, कुछ एक्सेप्शंस देखने को मिलती हैं, जिसका मतलब क्या हुआ कि अगर हमारा ऑफेंस इन किसी भी एक्सेप्शन में फॉल हो गया तो ये ऑफेंस वापस क्या आ जाएगा। एक्सेप्शंस किस किस तरह की होती हैं कि आपने यहां पे जो एक्ट की थी ना वो विद कंसेंट की थी, मैंने किसी को गोली मार दी, उसको मार दिया, बट मैंने जब गोली मारी ना उसकी कंसेंट ली थी, या फिर जब मैंने इसको मारा I was under a grave and sudden provocation, grave and sudden provocation, कि उस टाइम पे माहौल ही ऐसा हो चुका था कि भाई इतना प्रोवोक कर दिया गया था कि मैंने गोली मार दी। आपको इस तरह की पांच एक्सेप्शंस देखने को मिलेगी। द पॉइंट इज, अगर ये एक्सेप्शंस प्रूफ हो जाती हैं, क्या यहां पे मर्डर के ऑफेंस में एक्विट कर दिया जाता है, या फिर अब अगर एक्सेप्शन प्रूफ हो गई तो दोबारा ये ऑफेंस कल्पेबल होमिसाइड रह जाता है। अगर ये एक्सेप्शंस प्रूफ हो जाती हैं then ultimately this becomes almost again the culpable homicide not amounting to murder. ये कल्पेबल होमिसाइड बन जाएगा जो कि मर्डर अमाउंट नहीं करता है। It means section number 299 में आपको दोबारा लायबल कर दिया जाएगा, जिसकी पनिशमेंट आपको सेक्शन नंबर 304 में मिल जाएगी। Am I clear all of you? Am I clear all of you? Right, acquit नहीं किया जाएगा वैष्णवी श्रीवास्तव, एक्विट नहीं किया जाएगा। जब भी <clears throat> देखिए दो तरह की एक्सेप्शंस होती हैं इंडियन पीनल कोड में, आपको दो तरह की एक्सेप्शंस देखने को मिलेंगी। एक तो होती है जनरल एक्सेप्शंस, चलो आज ये भी समझ ही लो। जनरल एक्सेप्शंस जो कि आपको मिलेंगी सेक्शन नंबर 76 से लेके 106 तक, 106 तक, जिसमें कि प्राइवेट डिफेंस भी इंक्लूड हो जाता है। दूसरी तरफ आपको मिलती हैं स्पेसिफिक एक्सेप्शंस, स्पेसिफिक एक्सेप्शंस जो कि एक पर्टिकुलर सेक्शन के नीचे दी गई होती हैं। जैसे कि मर्डर के केस में हमें पांच एक्सेप्शंस मिली हुई हैं। अगर यहां पे कोई भी जनरल एक्सेप्शन प्रूफ हो जाए उस केस में तो कोर्ट आपको एक्विट कर देता है कि भाई जनरल एक्सेप्शन ही प्रूफ हो गई। बट अगर आप लोग कोई स्पेसिफिक एक्सेप्शन उस पर्टिकुलर ऑफेंस की प्रूफ करते हो तो यहां पे एक्विट नहीं किया जाएगा। मर्डर के केस में अब आपको कल्पेबल होमिसाइड में लायबल कर दिया जाएगा, कल्पेबल होमिसाइड के लायबल कर दिया जाएगा। Am I clear all of you? Am I clear all of you? पहले मुझे बताइए so that we can proceed further, so that we can proceed. But in section 100 and section 100 is a general exception. Section 100 एक जनरल एक्सेप्शन आ जाती है, इसी के इसी कारण उसमें एक्विट कर दिया जाता है। राइट, आगे बढ़े, आगे बढ़े। सो सेक्शन 299 300 में डिफरेंस बताएं। कुछ ही क्लासेस में पहले आपको बताया है तो वो क्लासेस भी देखें, नहीं तो इस क्लासेस को लगातार एवरीडे 9 एम देखते रहे। मर्डर का कंसेप्ट हमें अगले 3-4 दिन में दोबारा देखने को मिल ही जाएगा। राइट नाउ अब इस केस में क्या हो रहा है? इस केस में ना एक कपल है, हस्बैंड वाइफ है, और हस्बैंड वाइफ में नॉर्मली तू तू मैं मैं चलती रहती है, और यहां पे इन दोनों कपल्स की, इन कपल की यहां पे ज्यादा लड़ाई चलती थी। एंड हुआ क्या, इसी के कारण जब यहां पे हस्बैंड अपनी वाइफ के साथ रेगुलरली क्रुएल्टी कर रहा था, तो एक दिन वाइफ ने गुस्से में आके अपने ऊपर केरोसिन ऑयल डाल लिया, गुस्से में आके केरोसिन अपने ऊपर डाल लिया, and she was going to commit suicide. अपने ऊपर केरोसिन डाल लिया कि भाई मैं तो आज मर रही हूं। और हस्बैंड ने क्या किया, उसी टाइम पे जब यहां पे गर्मा गर्म माहौल था, हस्बैंड ने माचिस की तीली चलाई और उसके ऊपर फेंक दी, ले तू मरी जा, ले तू मरी जा। नाउ दिस पर्टिकुलर एक्ट जिस माहौल में उसने की कि ले तू मर ही जा, क्या यहां पे ये मर्डर होगा कि नहीं होगा? The husband allegedly lit a matchstick and threw it upon her, uttering you die, कि तू मरी जा, with an intention to kill her, with an intention to kill her. अब आप लोगों को एक यहां पे पॉइंट समझना होगा, क्या इस पर्टिकुलर टाइम से पहले क्या हस्बैंड मारना चाहता था? क्या हस्बैंड मारना चाहता था? क्योंकि हमने क्या देखा कि केरोसिन ऑयल इस वाइफ ने खुद अपने ऊपर डाला है, केरोसिन उसने खुद अपने ऊपर डाला है। एंड ड्यूरिंग दैट टाइम जब यहां पे इस तरह का माहौल बन गया तो हस्बैंड ने विद इंटेंशन उसके ऊपर एक मैचस्टिक यहां पे फेंक दी, एक तीली के ऊपर आग लगा के उसको जला दिया, जिसके कारण उसकी डेथ कॉज हो गई। अब अब यहां पे हस्बैंड बोल रहा है ना कि मेरा केस एक्सेप्शन में फॉल होगा, क्योंकि हस्बैंड को पहले हाई कोर्ट ने लाइबल कर दिया for the offence of the murder, murder के लिए यहां पे लाइबल कर दिया गया कि आपको सेक्शन नंबर 302 में पनिश किया जाएगा। बट हस्बैंड क्या बोल रहे कि नहीं नहीं सुनो, मेरा का मेरा केस एक्सेप्शन में फॉल होगा, एक्सेप्शन नंबर 4। और एक्सेप्शन नंबर 4 यहां पे आपकी क्या बोलती है? एक्सेप्शन नंबर 4 बोलती है that culpable homicide is not murder, कि कल्पेबल होमिसाइड मर्डर नहीं है if it is committed without premeditation, if it is committed without any pre planned, पहले यहां पे प्लान नहीं किया हुआ था, in a sudden fight in the heat of the passion upon a sudden quarrel and without the offender having taken undue advantage or acted in a cruel or the unusual manner. तो पहले इसको हम लोग तोड़ लेते हैं कि एक्सेप्शन 4 में बोला क्या जा रहा है। देखो एक्सेप्शन 4 में हमें बोला जा रहा है कि कल्पेबल होमिसाइड एक मर्डर नहीं होगा अगर ये एक्ट यहां पे कैसे की गई, without any sudden, without any pre plan, कि पहले इसके ऊपर कोई भी प्लानिंग नहीं थी इस एक्ट को करने के लिए। सेकेंड थिंग, एक यहां पे सडन क्वारल हुई, सडन यहां पे लड़ाई उनको देखने को मिली, right, without premeditation in a sudden fight in the heat of the passion.
In the heat of the passion, heat of the passion, जब यहां पे एक सडन फाइट चल रही थी उस टाइम पे जो आपने एक्ट किया ना, without the offender having taken the undue advantage, अगर आपने अनड्यू एडवांटेज भी नहीं ली उस सिचुएशन की तो आपका केस कल्पेबल होमिसाइड ही रह जाएगा, मर्डर नहीं माना जाएगा। अब हम बात करते हैं इन एसेंशियल्स की। अब हम बात करते हैं इन एसेंशियल्स की। क्या यहां पे हमारे केस में कोई भी प्री प्लान लग रहा है? क्या हमारे केस में कोई भी प्री प्लान लग रहा है कि नहीं लग रहा? बताइए मुझे। यहां पे तो कोई प्री प्लान नहीं है ना, जहां पे वाइफ ने खुद अपने ऊपर केरोसिन ऑयल डाला है, तो क्या हस्बैंड यहां पे प्री प्लानिंग करके आया था कि आज मैं अपनी बीवी को जला दूंगा? The answer is no. तो ये एसेंशियल तो हस्बैंड ने प्रूफ कर दिया कि मेरा पहले कोई भी प्री प्लान नहीं था, मेरा पहले कभी भी कोई प्री प्लान नहीं था। सेकंड पॉइंट, क्या यहां पे जो भी हुआ एक हीट ऑफ द पैशन में हुआ कि नहीं हुआ? उस माहौल में हुआ ना, जब दो यहां पे लोगों की लड़ाई चल रही है, दोनों एक तरफ से मेंटली यहां पे फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं, इमोशनली फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं, उस हीट ऑफ द पैशन में जब वाइफ ने अपने ऊपर केरोसिन डाल लिया, तब हस्बैंड ने बोला कि तू मरी जा। ये भी उसने प्रूव कर दिया कि ये जो एक्ट यहां पे की गई है एक हीट ऑफ द पैशन में की गई है। Third point, third point sudden quarrel, इसके ऊपर थोड़ी बहुत चर्चा हुई है, बट सुनो, ये लड़ाई पहली बारी तो नहीं हुई थी, ये लड़ाई हस्बैंड वाइफ में पहली बारी तो नहीं हुई थी ना। इस केस में हस्बैंड वाइफ की लड़ाई पहले भी काफी बार होती रहती थी, इस तरह की क्रुएल्टी उनमें चलती रहती थी, बट उस दिन तो यहां पे सडन लड़ाई चल रही थी। ऐसा तो नहीं है ना कि हम लोग ये मान के चलेंगे कि एक हफ्ता पहले इनकी लड़ाई चली थी, पांच दिन से चुपचाप बैठे हैं, आज एक हफ्ते बाद इन्होंने यहां पे दोबारा लड़ाई की और काम ये कर दिया। नहीं, अगर दोबारा लड़ाई हुई है, सडन फाइट हुई है, तो हम लोग इस एसेंशियल को भी प्रूफ मान लेंगे, हम लोग इस एसेंशियल को भी प्रूफ मान लेंगे। तो कहीं ना कहीं क्या हमें लग रहा है कि भाई ये तीन तो प्रूफ हो रहे हैं तो ये ऑफेंस मर्डर नहीं होगा, कल्पेबल होमिसाइड होगा। But essential number four, taking the undue advantage, taking the undue advantage. उस सिचुएशन में जब एक वाइफ ने अपने ऊपर केरोसिन ऑयल डाल लिया, हस्बैंड ने क्या मैचस्टिक चला के, क्या तीली में आग लगा के, क्या एक अनड्यू एडवांटेज नहीं ली सिचुएशन की?
चाहे कुछ भी माहौल हो जाए, क्या आपने इस केस में एक अनड्यू एडवांटेज ली है कि नहीं ली? Because the husband has taken the undue advantage, तो ये केस आपका एक्सेप्शन नंबर फोर में फॉल नहीं करेगा, क्योंकि कोई भी इंसान, कोई भी रैशनल इंसान, एक रैशनल माइंड का इंसान इस तरह की सिचुएशन में जब उसको पता है कि अगर इसने ये काम कर दिया, the moment the moment he will do this, he will blow this matchstick, उसकी वाइफ यहां पे जल जाएगी, she will be dead. Then he have taken the undue advantage of the situation, जिसके कारण जिसके कारण हम लोग इस ऑफेंस को मर्डर ही मानेंगे, कल्पेबल होमिसाइड नहीं मानेंगे, क्योंकि एक्सेप्शन फोर प्रूफ नहीं हो रही है, एक्सेप्शन नंबर फोर प्रूफ नहीं हो रही है। Am I clear all of you? Am I clear all of you? The court observed the exception clearly in unequivocal term states that it would be applicable where the culpable homicide is committed not only without the premeditated mind in a sudden fight or quarrel, but has also without the offender taking the undue advantage of the situation. But यहां पे एक undue advantage ली गई है, तो exception में ये केस फॉल नहीं करेगा, and that is why he will be liable for the murder under section number 302 and not under section number 304, यानी कि कल्पेबल होमिसाइड नहीं लगेगा, मर्डर का ऊपर उसके ऊपर चार्ज लगेगा। क्लियर हुई बात? क्लियर हुई बात? और इसीलिए बोलते हैं that patience is something which is the most important in your life. आपका जो माइंडसेट है ना, चाहे आप किसी भी सिचुएशन हो, be strong enough to deal with every situation. Every situation में अपने माइंडसेट को इतना स्ट्रांग रखो कि आप कुछ इस तरह का काम ना कर दो कि बाद में आपको तो जेल हो ही, किसी की डेथ हो जाए और आप सारी उम्र यहां पे रिग्रेट ही करते रहो। Right, moving on to the next judgment, again a very very important legal point, Vithal Manik Khatri versus Sugar Sanjay Kamble. Very very important case. See, अब इस केस में हमें क्या देखने को मिल रहा है? Domestic violence act, domestic violence act, domestic violence act का मेन पर्पस क्या है कि अगर एक वुमेन के साथ एक डोमेस्टिक रिलेशनशिप में किसी भी तरह की वायलेंस कमिट हो रही है, एक डोमेस्टिक रिलेशनशिप में किसी भी तरह की वायलेंस कमिट हो रही है, अगर वो वायलेंस उसका हस्बैंड कर रहा है या फिर उसके इन लॉज कर रहे हैं, Then in the Domestic Violence Act इस वुमेन को एक प्रोटेक्शन भी मिलती है, plus she can also claim the maintenance under the Domestic Violence Act, right. Basically किसी भी तरह का वॉयलेंस, ये वॉयलेंस यहां पे एक फिजिकल वॉयलेंस भी हो सकती है, एक मेंटल वॉयलेंस भी हो सकती है, एक इमोशनल वॉयलेंस भी हो सकती है कि इमोशनली अब्यूज किया जा रहा है। It covers every aspect of the violence. Now आज तक हमने क्या देखा था कि section number two A of the Domestic Violence Act, वहां पे जो वर्ड लिखा गया है ना कि एग्रीव्ड कौन होगा, यानी कि विक्टिम कौन होगा, कि Domestic Violence Act में वॉयलेंस किसके अगेंस्ट की जा सकती है, विक्टिम कौन होगा, it was written as the women, कि सिर्फ और सिर्फ वुमेन के अगेंस्ट यहां पे ये वॉयलेंस कमिट की जा सकती है। अब सुप्रीम कोर्ट के पास एक केस गया है कि क्या इस वुमेन में हम लोग ट्रांस वुमेन को भी इंक्लूड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, ट्रांस वुमेन को भी इंक्लूड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। यानी कि a women who changed her identity and it, and it is her fundamental right. हमें सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स में भी, नालसा जजमेंट में भी ये बोला गया हुआ है कि सेक्सुअल आइडेंटिफिकेशन का हर इंसान के पास अपना एक राइट है, that how she और he want to identify himself और हरसेल्फ, राइट। अगर एक ट्रांस वुमेन है और उसकी किसी के साथ शादी होती है और उसके अगेंस्ट वायलेंस कमिट की जाती है एक डोमेस्टिक रिलेशनशिप में, तो क्या वो Domestic Violence Act में अपनी यहां पे प्रोटेक्शन ले सकती है कि नहीं ले सकती, क्या उसको मेंटेनेंस मिलेगी कि नहीं मिलेगी। बेसिकली अभी तक सुप्रीम कोर्ट का इसका डिसीजन नहीं आया, अभी हियरिंग नहीं हुई, बट हम लोग क्या बात करने वाले हैं कि बॉम्बे हाई कोर्ट में ये केस ऑलरेडी हो चुका है और बॉम्बे हाई कोर्ट ने क्या बोला, क्या हुआ इस केस में, the appellant married to the respondent a transgender women, एक ट्रांसजेंडर वुमेन के साथ शादी की, the women who had sex reassignment surgery in 2016 and then she filed a case under DV Act, Domestic Violence Act में केस फाइल किया कि मुझे मेंटेनेंस चाहिए, मेरे अगेंस्ट वायलेंस यहां पे कमिट की जा रही है। तो जुडिशियल मैजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास ने भी, उसके बाद सेशन कोर्ट ने भी, देन हाई कोर्ट ने भी, सबने यहां पे मेंटेनेंस दी है, क्योंकि आप सब लोग भी जज ही हो। देखो आप सब लोगों का व्यू पॉइंट सेम है जो कि यहाँ पे हाई कोर्ट का भी है, तो हाई कोर्ट जज से कम तो आप लोग भी नहीं हो, I know that, सबका यहाँ पे व्यू पॉइंट बिल्कुल सही होता है। बट अपीलेंट की कंटेंशन क्या थी, अपीलेंट बोला कि as per the law, law हमें क्या बोल रहा है ना कि जो एग्रीव्ड पर्सन है it only includes the women, उसमें सिर्फ और वुमेन वुमेन ही इंक्लूड की जाती है डोमेस्टिक रिलेशनशिप्स में। बट अब यहां पे इश्यू देख लो, आपको इश्यू समझ आ ही चुके हैं। The Supreme Court is set to examine Whether a transgender woman who has undergone the re-sex assignment surgery can be an aggrieved person or not in the DV Act. क्या वो एक मेंटेनेंस क्लेम कर सकती है कि नहीं कर सकती? क्योंकि 2A में लिखा हुआ है it only means any woman, aggrieved person सिर्फ और सिर्फ एक वुमेन हो सकती है। बट बॉम्बे हाई कोर्ट ने क्या बोला? बॉम्बे हाई कोर्ट ने क्लियरली ये बोल दिया कि भाई साहब हमें एक प्रोग्रेसिव व्यू पॉइंट लेना होगा, जहां पे हमारे फंडामेंटल राइट्स किसी इंसान को अपनी आइडेंटिटी को यहां पे रिकॉग्नाइज करने के लिए एक फंडामेंटल राइट देती है, तो क्या यहां पे उसको हम लोग डीवी एक्ट में यहां पे इंक्लूड नहीं कर सकते अगर उस तरह की लेडी के साथ यहां पे कोई भी क्रुएल्टी हो रही है। एक क्वेश्चन पूछता हूं मैं आपसे, we are talking about the domestic relationship, right? अब इस केस में हमने क्या देखा, इसका आंसर आप सब लोग मुझे दोगे और नहीं दिया तो देख लेना। डोमेस्टिक रिलेशनशिप एंड हम लोग क्या देख रहे हैं ना कि एक बंदे ने शादी किससे की है? ट्रांस वुमेन से। ट्रांस वुमेन से। क्या ये शादी इंडियन लॉ में रिकॉग्नाइज्ड है? क्या एक इंसान एक ट्रांस वुमेन के साथ एक लड़का शादी कर सकता है? Is it recognized as per the judgment of the same sex marriage in the Supriyo Chakravarti versus Union of India, the judgment which we have seen recently, जो कि हमने रिसेंटली जजमेंट देखी है, क्या वहां पे हमें देखने को मिला था? We have seen legally no, नहीं। इस जजमेंट में, सुप्रियो चक्रवर्ती जजमेंट में मैंने आपको क्लियरली क्या समझाया था, सुप्रीम कोर्ट ने इस जजमेंट में भी यही बोला है, एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी में अगर होमोसेक्सुअल्स मैरिज कर रहे हैं then that marriage is not recognized, that marriage is not recognized. But अगर हेट्रोसेक्सुअल कपल में शादी हो रही है तो चाहे वो एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी में है, then it is recognized. ये एक वैलिड मैरिज है जहां पे एक मैन एक ट्रांस वुमेन के साथ शादी कर रहा है, तो अल्टीमेटली बायोलॉजिकली एक मैन एंड वुमेन में शादी हो रही है ना। She change her sexual orientation. शादी किसमें अभी तक यहां पे वैलिड नहीं मानी गई, अगर दो लड़के या फिर दो लड़कियां आपस में शादी कर रहे हैं।
बट इस केस में ये शादी को अभी भी लीगली रिकॉग्नाइज किया जाता है, अभी भी क्या हमेशा से रिकॉग्नाइज किया जाता था। और सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रियो चक्रवर्ती केस में भी क्लियरली ये बोला है कि अगर एक हेट्रोसेक्सुअल कपल है, अगर एक हेट्रोसेक्सुअल कपल है तो चाहे वो एक शादी trans man and trans women में हो रही है, then then that marriage is very much legally valid. चाहे आप हिंदू हिंदू मैरिज एक्ट में कर लो, चाहे आप स्पेशल मैरिज एक्ट में कर लो, ये शादी वैलिड है, एक डोमेस्टिक रिलेशनशिप बनेगी। तो अब मैं क्या एक्सपेक्ट करूं आप लोगों से? इस जजमेंट को इतने अच्छे से समझा हमने, एक ही पॉइंट था जो आपको याद रखना था कि अभी भी हेट्रोसेक्सुअल मैरिजेस को कुछ नहीं बोल सकते हैं, they are very much legally valid, ये लीगली वैलिड है। और जिस जजमेंट की हम लोग बात कर रहे हैं, बॉम्बे हाई कोर्ट ने भी यहां पे यही बोला है दैट अगर एक फीमेल यहाँ पे सर्जरी करा के ट्रांस वुमेन में ट्रांस वुमेन में जहाँ पे चेंज हुई है, then she can very much claim the maintenance under the domestic violence act. हमें यहाँ पे एक ब्रॉड इंटरप्रिटेशन रखनी होगी सेक्शन टू ए की, जहां पे वर्ड एग्रीव्ड को समझाया गया है और सिर्फ और सिर्फ वुमेन को इंक्लूड किया गया है, वहां पे हमें ट्रांस वुमेन को भी इंक्लूड करना होगा, ट्रांस वुमेन को भी इंक्लूड करना होगा। और ये जजमेंट किसके ऊपर बेस्ड है? ये जजमेंट किसके ऊपर बेस है? National Legal Service Authority versus Union of India ने ऑलरेडी पहले ये बोला था that the transgender persons who have undergone the sex reassignment surgery are entitled to the gender of their choice. जिन्होंने एक रीसर्जरी यहां पे कर ली है, they are entitled to the gender of their choice. And इसी के बेस पे यहां पे जजमेंट बॉम्बे हाई कोर्ट ने भी दी है। अब सुप्रीम कोर्ट में केस जा चुका है एंड वेरी मच आप सब लोग जैसे हाई कोर्ट जजेस तो वही, जब तक आप लोग सुप्रीम कोर्ट में जाओगे तब तक यही डिसीजन दिया जाएगा कि अल्टीमेटली Domestic Violence Act में इनको भी ऐड करना चाहिए, right. Now there is a very very important legal news of the day, जहां पे कॉलेजियम ने फाइनली तीन जजेस को अपॉइंट कर दिया गया, तीन जजेस को अपॉइंट कर दिया गया है as the chief justice of the respective high courts. Uttarakhand high court के नए चीफ जस्टिस कौन है? जस्टिस रितु बहारी। ये सारे के सारे आपके प्रीलिम्स के क्वेश्चन हैं, ये प्रीलिम्स में आपको हंड्रेड वन परसेंट एक या दो क्वेश्चन इनमें से मिल जाएगा। अगर हम बात करें Orissa हाई कोर्ट में, तो Orissa हाई कोर्ट में जस्टिस चक्राधारी सरन सिंह को चीफ जस्टिस के लिए अपॉइंट कर दिया गया एंड मेघालय हाई कोर्ट में जस्टिस एस वैद्यनाथ को चीफ जस्टिस के लिए अपॉइंट कर दिया गया। इनको आपको याद करना है एंड याद करके आज के कमेंट बॉक्स में, सेशन के नीचे जो कमेंट बॉक्स है, आप सब लोग इसको लिखोगे भी। अगर नहीं लिखोगे तो नहीं याद रहेगा, अगर लिखोगे तो हफ्ता दस दिन याद रहेगा, बट जब दोबारा आपको क्वेश्चन मिल जाएगा तो आंसर सही कर पाओगे। तो इसको लिखना ही लिखना है कमेंट बॉक्स में, मैं पर्सनली जाके चेक करूंगा। And now last the legal fact of the day, which is a very very important legal fact of the day, जहां पे आपको ये जानना है कि इंडिया में आज भी जो अल्कोहल लेने की एज है, ड्रिंकिंग एज है, वो क्या है? टेल मी। अगर हम अलग अलग स्टेट्स की बात करते हैं कि Delhi में क्या लीगल एज है, मुंबई के मुंबई में क्या लीगल एज है, Haryana में लीगल एज क्या है, तो we get to सी कि इंडिया में अल्कोहल लेने की जो लीगल एज है ना, वो कुछ स्टेट्स में यहाँ पे 21 साल है, कुछ में 25 साल है, कुछ में 25 साल है। अगर हम यूपी की बात करें तो यूपी में इट इज 21 ईयर्स। अगर हम Delhi में बात करें it is 25 years. Can you even believe? क्या आप लोग यहाँ पे सोच भी सकते हो कि Delhi में अल्कोहल लेने की एज 25 है? And I have seen people of 12 years जो कि अल्कोहल ले रहे होते हैं, आधी उम्र के बच्चे भी 12 साल में भी अल्कोहल ले रहे होते हैं Delhi में। I have seen personally that. But the question here is, जो हम यहाँ पे फैक्ट के ऊपर बात करने आए हैं कि हमारे देश में जहां पे ड्रिंकिंग एज तो 21 साल या 25 साल है अलग अलग स्टेट में, वोटिंग की एज क्या है? आप यहां पे ड्रिंक नहीं कर सकते हो 21 साल तक, बट आप वोट आप 18 की एज में भी कर सकते हो। Basically we are talking about what? We are talking about the age. Age of drinking क्या है? एज ऑफ ड्रिंकिंग हमें कुछ स्टेट्स में देखने को मिलती है कि 21 है और कुछ स्टेट्स में 25 भी देखने को मिलती है। अगर हम दूसरी बात करें कि हमारे देश में मैरिज की एज क्या है, मैरिज की एज भी हमें देखने को मिलता है लड़की के केस में 18 और लड़के के केस में 21। अगर हम बात करते हैं वोटिंग की कि भाई साहब एक इंसान शादी के लिए मैच्योर नहीं हुआ, अल्कोहल लेने के लिए कभी मैच्योर नहीं हुआ, अभी उसको 25 साल का होना पड़ेगा, बट 18 साल में वो हमारी गवर्नमेंट कौन चलाएगा इसके लिए मैच्योर हो चुका है। That this is a legal fact of the day कि हमारी सोसाइटी को कौन चलाएगा, मैं जाके वोट करके आऊंगा, वो 18 साल में उसको अकल आ जाती है as per our Indian legal system जो हमारा यहाँ पे लॉ है। बट शादी करने की अकल नहीं आई उसको, एक बीवी को या एक हस्बैंड को यहाँ पे कैसे डील करना है वो अकल नहीं आई, बट देश कौन चलाएगा ये अकल आ चुकी है, ड्रिंकिंग की अकल उसको नहीं आई। तीसरी बात जो आजकल हम लोग कर रहे हैं, age of consent, age of consent, consent for the sexual relationship, जो कि आजकल हम लोग देख रहे हैं कि रोमियो जूलियट क्लॉज के अकॉर्डिंग हम लोग देख रहे हैं कि इसको और कम कर दिया जाए। बेसिकली अभी क्या है, मैरिज एज 18 साल में ही अगर कोई यहाँ पे मैच्योर होके अडल्ट होने के बाद सेक्सुअल रिलेशनशिप में आ रहा है, तभी हम लोग उसको यहाँ पे रेप का ऑफेंस नहीं मान रहे। और अब सुप्रीम कोर्ट में डिबेट क्या चल रही है, that ultimately इसको रिड्यूस कर देना चाहिए, क्योंकि काफी लड़कों को बेफजूल में अरेस्ट किया जाता है जहां पे कंसेंशुअल सेक्सुअल रिलेशनशिप होता है। तो ये हमारा एज का सिस्टम है विच इज वेरी इंडिफरेंट, जिसका कोई लॉजिक समझ नहीं आता, विच शुड बी चेंज्ड। अब इसको चेंज कर देना चाहिए, right. And now we are done with the class. And मैं आप सब लोगों को बता दूं, आप सब लोग जो जो क्लैट की तैयारी कर रहे हो, क्लैट की मॉक Test Series हम लोगों ने अनाउंस कर दी है, जो कि आपको पच्चीस सौ रुपए में मिल जाएगी अगर आप लोग कोड यूज करोगे DEV Dev. Remember the code Dev, यही कोड आपको यूज करना है। बताइए मुझे कोड कौन सा होगा, एक बार लिख के बताइए कौन सा कोड यूज करके आपको बेस्ट एजुकेशन मिलेगी। Best platform StudyIQ Judiciary पे आपको ये एजुकेशन मिलेगी, जहां पे आपको क्लैट की ये मॉक Test Series भी प्रोवाइड की जाएगी एंड StudyIQ Judiciary का लाइव फाउंडेशन बैच में पूरी Judiciary की तैयारी करने के लिए, पूरी Judiciary की तैयारी करने के लिए अगर आपको दो साल का एक्सेस चाहिए तो आप लोग गोल्ड की मेंबरशिप ले सकते हो, और अगर आपको प्लेटिनम मेंबरशिप लेनी यानी कि तीन साल की मेंबरशिप लेनी है, then you can use the platinum membership. But remember always, you people have to use the code DEV Dev. My name is Vasudev Monga, the middle part of my name Dev. इस कोड को यूज करो and see me in the live classes, join me through the Telegram and in the Instagram. यहाँ पे आप लोग मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हो। Thank you so much. जय हिंद। I will see you people in the next five minutes where we are going to discuss.